आप लोग देख लीजिए, यानी कि पुलिस महकमे में जो है पचहत्तर हज़ार नियुक्तियां जो है 2023 के अंदर जो है होने वाली है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे नौकरी हर बिहारी युवा का सपना, और नौकरी कभी प्रश्न पत्र लीक में फंसी तो कभी न्यायालय में दायर अपील में वैकेंसी ही फंस गई। 2023 में अब धीरे धीरे सभी वैकेंसी जो है पटरी पर आती दिख रही हैं। सातवें चरण के तहत जो है प्रारंभिक से जो है, लेकिन माध्यमिक और उच्च विद्यालयों में जो है 2 लाख शिक्षकों की भर्ती की तैयारी है। करीब पचहत्तर हजार जो है बिहार पुलिस की बहाली जो है संभावित है। स्वास्थ्य विभाग में जो है 1 लाख से अधिक बहाली की तैयारी जो है की जा रही है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे, यहाँ पर सभी जानकारी जो है यहाँ पर दिया गया है कि किस विभाग में जो है कितनी भर्ती आनी है। चलिए सबसे पहले आप लोग को हम बता देते हैं कि बिहार पुलिस में जो है यह पचहत्तर हजार पदों पर जो है कौन कौन सी भर्तियां जो है आप लोग को देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे, यहाँ पर जो है यह जानकारी दिया गया है कि सिपाही के रिक्त जो है करीब 6500 पदों पर जो है रोस्टर क्लियरेंस के बाद जो है अधियाचना भेजी जाएगी। यानी कि बिहार पुलिस मुख्यालय में कोशिश है कि दिसंबर के आखिरी या जनवरी 2023 में जो है यह अधियाचना को जो है भेज दिया जाए। वही करीब जो है चौहत्तर हजार जो है पदों पर जो है सृजन का काम जो है हो रहा है। यानी कि यह इसमें कौन-कौन सी भर्तियां आएगी, यानी कि सृजित होने वाले पद का जो है यहाँ पर नाम दिया गया है। चलिए हम बता देते हैं कि सबसे पहले जो आप लोग की कौन सी भर्ती देखने को मिलेगी और यह कब तक जो है आप लोग की भर्ती जो है आप लोग के सामने जो है देखने को मिल जाएगी, क्योंकि दिसंबर भी अब खत्म हो चुका है 2022, उसके बाद जो है 2023 में जो है आज 19 जनवरी है। आखिर यह कब तक जो है आप लोग के सामने जो है यह भर्ती देखने को मिल जाएगी, चलिए उसी के बारे में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं बिहार पुलिस कांस्टेबल में जो है यानी कि 6500 के करीब जो है यह भर्ती जो है आप लोग के सामने जो है देखने को मिल जाएगी। इसका नोटिफिकेशन जो है आप जो है जनवरी लास्ट तक इंतजार कर लीजिए। मान लीजिए जनवरी में यदि भर्ती नहीं आती है तो फरवरी में आप लोग श्योर रहिए, फरवरी में इसका नोटिफिकेशन भी रिलीज किया जाएगा और ऑनलाइन आवेदन भी जो है इसका जो है फरवरी में ही होगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। यदि आप इस चैनल से जुड़े होंगे तो कोई भी अपडेट होगा आप लोग को समय समय पर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। उसके बाद जो है सेकंड नंबर पर जो है बिहार पुलिस ड्राइवर की भर्ती जो है आप लोग के सामने देखने को मिल जाएगी, यानी कि 900 के करीब जो है यह भर्ती जो है आप लोग के सामने जो है देखने को मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद जो है यानी कि बिहार होमगार्ड की जो है पाँच छः सौ के करीब जो है ये भी भर्ती जो है आप लोग के सामने जो है देखने को मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद जो है बिहार फॉरेस्टर की जो है या भर्ती जो है मिलेगी। उसके बाद जो है फॉरेस्ट गार्ड की, ठीक है। और ये भर्तियां जो है पाँच छः सौ के करीब जो है यानी कि दोनों भर्तियां लेकर जो है यहाँ पर जो है देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो यही भर्तियां जो है आप लोग को जो है यानी कि देखने को जो है 2023 के अंदर जो है मिलने वाली है। लेकिन सबसे पहले जो है या बिहार पुलिस कांस्टेबल की भर्ती जो है 6500 पर जो है देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो इस बात को आप लोग को ध्यान में रखना है। यहाँ पर बात कर लेते हैं कि बिहार पुलिस की जो नई भर्ती 2023 के अंदर में आने वाली है उसके लिए एलिजिबिलिटी की बात करें यानी कि योग्यता, तो यदि आप ट्वेल्थ पास है यानी कि बारहवीं पास है, किसी भी बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से यदि आपने ट्वेल्थ कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे।
उसके बाद एज लिमिट की बात कर ले तो मिनिमम एज जो है 18 वर्ष और मैक्सिमम एज जो है 25 वर्ष होना चाहिए, तो ही आप जो है इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। इसमें कुछ एज रिलैक्सेशन भी दिया जाता है कुछ कैटेगरी को, जैसे कि बीसी ईबीसी जो है यानी कि पुरुष के लिए जो है 2 साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाता है, वहीं बीसी ईबीसी जो है महिला के लिए जो है 3 साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाता है। और एससी एसटी जो है महिला और पुरुष के लिए जो है 5 साल का एज रिलैक्सेशन भी जो है इसमें दिया जाता है। तो इस बात को भी आप लोग को तो ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि जो 5 बड़ी बम्पर भर्ती 2023 के अंदर आ रही है उसके अंदर जो है सिलेबस क्या मांगता है। तो देखिए 10th level का प्रश्न जो है पूछा जाता है, 100 प्रश्न जो है आप लोग को रिटन एग्जाम में पूछा जाता है और ऑफलाइन आप लोगों का एग्जाम होता है और इसको सोल्व करने के लिए जो है 2 घंटा का समय दिया जाता है। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्क्स नहीं रहता है, आप 100 में 100 प्रश्न को जो है टच कर सकते हैं, ठीक है। तो इस बात को आप लोग को हमेशा ध्यान में रखना और इसके रिगार्डिंग जो है आप लोग को जो है नई भर्ती जो आ रही है उसके लिए हम तैयारी भी करा रहे हैं। यदि उन सारे प्रैक्टिस सेट को जो भी हम करा रहे हैं उसको आप अच्छी तरह से कर लेते हैं तो भी आप एग्जाम को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। तो इस बात को भी आप लोग को हमेशा ध्यान में रखना है।